हरियाणा वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन के चेयरमैन एवं पृथला के विधायक नयनपाल रावत ने शनिवार को नूंह जिले के पुन्हाना शहर के समीप डूडोली गाँव की तकरीबन 11 एकड़ भूमि में लगभग 9 करोड़ रुपए की लागत से बन रहे वेयर हाउस गोदाम का औचक निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान चेयरमैन रावत ने भवन निर्माण में लग रहे डस्ट को बदलने के निर्देश विभाग के अधिकारियों व ठेकेदारों को दिए। विधायक रावत ने कहा कि इस सीजन में गेहूँ का भंडारा सुरक्षित ढंग से इस गोदाम में रखने का लक्ष्य लेकर चल रहे हैं। उन्होंने कहा है कि हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल से इस गोदाम के भवन का शिलान्यास जल्द ही कराया जाएगा। उन्होंने कहा कि काम में तेजी लाने के साथ साथ पारदर्शिता भी अवश्य रूप से बरती जानी चाहिए। विभाग के अधिकारियों को निर्देश देते हुए वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन के चेयरमैन रावत ने कहा कि अगर निर्माण में देरी हुई या निर्माण में दोयम दर्जे की सामग्री का इस्तेमाल हुआ तो ठेकेदार व विभाग के अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई भी अवश्य होगी। नयनपाल रावत ने पत्रकारों से बातचीत के दौरान कहा कि हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने इस वेयरहाउस गोदाम को बनाने की घोषणा की थी, जिस पर अमल शुरू हो गया है। पुन्हाना जुरहेड़ा मार्ग पर उजीना ड्रेन के समीप डूडोली गाँव की जमीन में यह गोदाम बनाया जा रहा है। चेयरमैन ने अधिकारियों को कड़े शब्दों में कहा कि इस सीजन में गेहूँ का रख रखाव बेहतर ढंग से इसी गोदाम में हो, यह सभी अधिकारी सुनिश्चित कर लें। साथ ही ठेकेदारों को भी काम में गति लाने के जरूरत दिशा निर्देश दिए। चेयरमैन ने कहा कि हरियाणा सरकार सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास की नीति में काम कर रही है। उन्होंने कहा कि नूंह जिले के विकास पर जोर दिया जा रहा है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खुद इस गोदाम के निर्माण को लेकर चंडीगढ़ में उनसे बुलाकर इस संदर्भ में बातचीत भी की। इसके बाद मौके पर मुआयना किया गया। चेयरमैन ने चल रहे विकास कार्य की गति पर संतोष जताते हुए कहा कि कुछ सब कुछ ठीक ठाक है, लेकिन डस्ट उनके पैमाने पर खरा नहीं था, इसलिए बदलने के निर्देश दिए गए हैं। चेयरमैन ने कहा कि नूंह जिला विकास के एतबार से हरियाणा के किसी भी जिले से पीछे नहीं रहेगा। हरियाणा सरकार इस जिले के विकास की गति देने पर तेजी से कदम आगे बढ़ा रही है। नीति आयोग की सूची में जिसके विकास को लेकर केंद्र व राज्य सरकार पूरी तरह प्रयत्नशील हैं।
ये लगभग 11 एकड़ ज़मीन में नौ करोड़ की रुपए की लागत से माननीय मुख्यमंत्री जी की घोषणा के अनुसार यहाँ पर वेयर हाउस बनाया जा रहा है, जिसकी जो शुरू की क्षमता है वो लगभग पंद्रह हज़ार मीट्रिक टन रहेगी और उसके बाद इसको और भी बढ़ाया जा सकता है। तो लगभग साठ हज़ार मीट्रिक टन का, पैंतीस हज़ार मीट्रिक टन का यहाँ जो है ना सीड्स का, गेहूँ का और रख रखाव हो सकता है। आधारशिला के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी की अगर ये घोषणा है तो वैसे भी माननीय मुख्यमंत्री जी को ही करना है और।
उन्हीं के टाइम लेने के लिए जो यहाँ की व्यवस्था देखने के लिए आए कि यहाँ कितना काम हो चुका है, क्या क्या हुआ है, तो ग्राउंड लेवल पर कितना काम है वो चेक करने के लिए आज आए हैं। कुछ चीज़ों की फिजिबिलिटी भी चेक करने के लिए आए हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ कमी भी मिली है और बाकी माननीय मुख्यमंत्री जी का समय लेकर जल्दी इसका उद्घाटन कराया जाएगा। देखिए, लगभग छः महीने के अंदर मैं समझता हूँ कि ये बन जाएगा। और जो अभी इसकी जो प्राइमरी स्टेज है, जो जिस प्रकार का हम एक फाउंडेशन नीचे बनाते हैं, उस पर रख रखाव के लिए इसी सीज़न में जो अप्रैल मई का जो सीज़न आएगा, उसी में इस पर जो ना अपना सीड्स जो है ना फसल रखवा दी जाएगी और उसके बाद जो ऊपर की काम है बाद में चलते रहेंगे। हाँ, क्रेशर मुझे थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा, उसलिए बदलने का आदेश दिए हैं और कोई विशेष कमी यहाँ पर नहीं मिली है, काम अच्छा हो रहा है।